CAA कानून को लाकर मोधी सरकार फस गई है और अब BJP के पास केवल दो विकल्प बस्ते हैं धहरे रखिए बताते हैं लेकिन उससे पहले समझते हैं कि आखित कैसे BJP CAA कानून में फस चुकी है आगे बंडे से पहले थोड़ा सा CAA की भूमी का जान लेते हैं और समझते हैं कि के मामला बना गया से CAA जिसको 11 मार्च 24 को नोटिफाई करके लागू कर दिया गया और CAA के तहट भारत के तीन पड़ोसी देश अफगानिस्तान पाकिस्तान और बांगला देश वहां से जो सरनार्थी भारत आये थे उनको भारत की नागरिक्ता देने के संबंद में इसमे लेकर जो मुख विवाद है वह कानून और 1000 मुख भिवाद है कि यह और मुसलिम से कानून को लेकर जो मुख भिवाद है वह कानून प्हान करता है जो लोग भारत के नागरिक्ता नहीं दी जाएगी केवल उन्हीं कमुनिटीज को भारत के नागरिता इस कानून के तहर दी जाएगी जो हिंदू सिख बहुत जैन पारशी और इस्साई समुदाय से संबंद रखते होंगे अब आपको हम जो भारत का समिधान है जिसको भारत के समिधान की कुणजी कहा जाता है प्रेंबल कहा जाता है उसको एक बार पढ़ के सुना देता है इसमें लिखा है हम भारत के लोग भारत को एक संपून प्रभुत्व संपन समाजवादी पंत निर्पेक्स लोग तंत्रात्म गणराज बनाने के लिए तथा उसके समस्त नागरिकों को सामाजिक आर्थिक और राजनेतिक न्याय विचार अभिव्यक्ति विष्वास धर्म और उपासना की स्वतंतरता प्रतिष्टा और अवस्यर की समता प्राप्त कराने के लिए तथा उन सब में व्यक्ति की गरिमा और राष्ट की एकता और अखंडता सुनिश्चित करने वाली बंधुटा बढ़ाने के लिए द्रिरसंकल्प होकर इस समिधान सभा में आत्मसम रपेत करते हैं ए भारत का समिधान उसके टहट ластहागला उसके साथ उसके समता का अधिकार यानि यह समिधान के जो यह समता का अधिकार और धर्म निर्पिक्स्टा का जो चिधानत है उसको बाधित करता है ऐसे में येदि Muslim law personal board यानि आल इंडिया Muslim law personal board जो की इस बात का दावा कर रहा है कि वो इस मामले को लेकर Supreme Court जा सकता है ऐसे में ये दि उसने सुप्रेम कोट में याचिका डाली तो इसको लेकर सुप्रेम कोट इस कानून को समयधानिक भी घोशित कर सकता है इसकी संभावना पूरी लग रही है क्योंकि जो राजनित्यत्तेग्ट पार्टी है उनका कहना ये है बिजेपी का कहना ये है कि जो कानून है कि जो erfahren नागर्यक्ता देने का प्रावधान करता है किसी के नागुता चीनने का प्रदाप्रावधान नहीं करता है अलाकि इसमें जो मुस्लिम समुदाय है उसको नहीं जोड़ा गया है उसके पीछे कारण यह है कि जो तीन पड़ोसी देशों की हमने बात की है वो तीनों देश मुस्लिम राष्टर हैं और वहां पर मुस्लिम Ariber's Champ नहीं है और अल्पसंद क्य двухетр होने कि वज़े से उनके खिलाब कोई प्रताण की गयी होगी ऐसा माना गया है राजनेतिक Parti द्वारा और पर प्रताणद गया और भरत आगए है तो उन्हें सरनार्थी भी नहीं माना गया है उन्हें — प्रताणद भी नहीं माना राजनेतिक कोण्ट था लेकिन जो कानून का इंटर्पीटेशन वह समझ है वह उसके साब चलता है और सुप्रेम कोट से करेगा भारत का यहां पर एक और विशेस बात यह है कि बीजेपी पार्टी अभी जो यह नोटिफिकेशन लाई है चुनाओं से ठीक पहले उसके पीशे की वज़े यह हो सकती है कि एक तो बीजेपी को जो यह सरनार्थी है इनका जो है भारत को नागरित्ता देने के बाद इनके जो सब्सक्राइब मेर चुनाओं से समंदित है और उसके अलावा जो इलेक्टरल बॉंड को लेकर जिसको समयधानिक सुप्रीम कोट ने घोसित कर दिया था उससे समंदित है उस बात से लोगों का ध्यान जो है वह दोबारा से चुनाओं के तरफ मोईने के लिए लोगों को ज सब्सक्राइब दिये गये थे उन पर पतार्ना की गई थी उनको जहां भारत में संदेकर उन्हें भारत की नाइडित्ता देकर उन्हें समान दिया जाएगा और पूर्वक्त जीवन जीने का उनको आवसर दिया जा रहा है जो कि एक खुशी का विशय है लोगों में काफी सब्सक्राइब यह रास नहीं आ रहा है इसको लेकर सुप्रेम कोट का रूप कर सकते हैं और ऐसे में बीजेपी फस्ती हुई नजर आ रही है अब आपको बताते हैं कि बीजेपी के पास क्या विकल्प बचता है देखिए इन चुनावों के ठीक बाद और यदी मुसलिम प बीजेपी को किसी भी हाल में भारत को हिंदू राष्ट्रे गोसित करने के लिए जो भी कानूनी प्रकिरिया करनी है उसको पूरा करना होगा यही नहीं बीजेपी को हिंदू राष्ट्रे भारत को बनाने के साथ-साथ कानूनी रूप से उसको जो है तब ही जाके बीजेपी को यहां से रिलीफ मिल सकती है इसके अलावा जो मुख्य बात यह है कि ये दि बीजेपी ऐसा नहीं करती है भारत को हिंदू राष्ट्रा घोशित करने की कानूनी प्रकिरिया पूरी नहीं करती है तो ऐसे में ये दि सुप्रीम कोट इस कानून को हुआ जी का जाने के बाद चुनाओं के प्रिणाम को बदल दिया गया था उसी प्रकार इन चुनाओं में भी सुप्रीम कोड द्वारा बहुत बड़ा पुलट फेर किया जा सकता है ऐसे में सुप्रीम कोड के जो निर्णा है काफी प्रभावी रहेंगे काफी फिर बदल करने वाले रहेंगे सत्ता परिवर्तन को लेकर तो ऐसे में विजेपी को बहुत ही जादा सतर को जाना चाहिए उमिद करता हूं इस विशे में आपको काफी क्लारिटी मिल गई होगी और यह विशे जो है आपको क इंदे आपको